मूवी स्टार्ट होती है एक बहुत ही मौडरन सी सीडी से जहां पर हम देखते हैं एक मंकी एजेंट किसी चीज़ का वेट कर रहा था उसका मिशन था कि किसी से एक ब्रीफ केस लेकर वापस आना इस मिशन को लीड कर रहा था विलस नाम का एक एजेंट जो के बहुत ही घमंदियों लापरवा था यहां पर हम देखते हैं कि इस मिशन के होते हुए पीछ में टाइगर गैंके कुछ लोग इन पर हमला कर देते हैं जिसके बाद वो ब्रीफ केस लेकर यहां से भागने लगते हैं अब विलस भी एक गारी को लेकर इनके पीछे लग जाता है बहुत ही जादा तबाई होती है इस ब्रीफ केस को लेने में पर आखिरकार विलस कामयाब हो जाता है और monkey agent वो brief case लेकर वापस headquarters पहुंच जाता है वापस पहुंचने पर captain Willis को बहुत जादा डानता है कि तुम्हारे तरीके बिल्कुल ठीक नहीं तुम्हारी वज़े से बहुत ही जादा तबाई हुई है पूरी city में और अब punishment के तौर पे उसे एक secret base पर भीश दिया जाता है जहाँ पर उसको बताया जाता है कि एक secret area को इसने guard करना है और वहाँ पर एक agent हेक्टर उनको साथ देगा इस चीज़ में अब जल्द ही एक helicopter उसे base तक पहुंचा देता है यहाँ पर जाकर विलिस देखता है कि यहाँ के हाला तो बहुत ही जादा खराब है समान हर तरह से बिखरा हुआ है और कोई बीचीज और गनाइस नहीं वहाँ पर उसे hacker भी मिलता है जो कि यहाँ का IT manager था उसकी दो hobbies थी विज़ा खाना और बहुत सारी movies देखना अब इन दोनों की तो बिल्कुल नहीं बन रही थी अब हम देखते हैं कि सब्मरीन के थूँ कुछ लोग यहाँ सेफ बेस पर पहुंच चुके हैं यह लोग कार्गो चुराने के लिए आए थे यह वही कार्गो था जिसको कैप्टन ने सेफ गार्ट करने के लिए विल्स को यहाँ बेजाता यह लोग बिज़ी थे कार्गो चुराने में दूसरी तरफ हेक्टर और विल्स एक मूवी देख रहे थे साथ बिज़ा खा रहे थे फिल्स अब यहाँ पर कोई बुराई कर देता है मूवी की जिसकी वज़ा से इन दोनों की लड़ाई साथ हो जाती है साथ ही इनको एक रेड लाइट बीप करते भी दिखाई देती है और स्क्रीन पे इनको नज़र आता है कि कुछ लोग कार्गो के पास है यह दोनों भागते हैं कार्गो को बचाने के लिए दूसरी तरफ हम देखते हैं कि चोरों के लीडर को भी नज़र आ जाता है कि यह दोनों इसकी तरफ आ रहे हैं जिसके बाद वो कुछ ड्रोन्स को एक्टिवेट करता है ताकि वो इनको जाकर पकर ले अब यह अलग-अलग होकर ड्रोन्स को मारने की कोशिश करते हैं यहां पर हेक्टर एक ड्रोन्स पर जम्प करता है जिसके बाद वो उसकी ब्रग्रामिंग को चेंज करके उसको अपने कंट्रोल में कर लेता है अब इसके बाद और भी जादा ड्रोन्स एक्टिवेट हो जाते हैं यहां पर हम देखते हैं कि कैसे कार्गो को चुराते हुए वो बाहर निकलता ही है तो उसके हाथ में एक डाइरी थी जो के नीचे गिर जाती है यहां पर इससे पहले कि विलिस इनको रोक सकता वहां पर तीसरा चुराता है और इन दोनों को बगा कर ले जाता है एजनसी वापर जाकर ये लोग रिपोर्ट करते हैं कि कार्गो मिसिंग है अब यहां पर तो कैप्टन बहुत ज़्यादा उसा होता है इनको कहता है कि उस कार्गो में रेडियो साइट है जो कि बहुत ही जादा रेडियो एक्टिफ और बहुत ही कीमती है और अगर किसी गल्द हातों में लग जाए तो बहुत तबाई हो सकती है इसके बाद ये इन दोनों को सस्पेंड होने का कहता है जिस पर यहां पर विलिस वो डाइरी निकाल कर दिखाता है कि ये डाइरी मुझे मिल चुकी है और अब मैं किसी तरीके से भी उनको ढूंड लूँगा अब यहां पर कैप्टन इनको टाइम देता है कि जल्द से जल्द वो वापिस ले आए वरना इन दोनों की तो खैर नहीं उस टाइरी के उपर एक हास्पिटल का नाम लिखावा था और ये दोनों नेर्स के गेट अप में उस हास्पिटल के लिए निकल परते हैं यहां पर विलिस अंदर एकेले जाना चाहता था जिसकी वज़ा से वो हेक्टर को बेहोश कर देता है और वहीं पर छोड़ कर अंदर चला जाता है वो देखता है कि उस मुवी में जिस हिरोईन का ये मज़ा कुड़ा रहा था वो भी यहां पर मौजूद है हास्पिटल में टीवी पर विलिस नियूस देखता है कि कैसे एक रोबोट ने एक वाइट राइनो को फ्रीज कर दिया है साथ ही कैपटन भी नियूस में बताता है कि कैसे वाइट राइनो सिर्फ पांच है और यहां पर जो भी ये कर रहा है वो सिर्फ वाइट राइनो के पीछे पड़ा है और इनको खतम कर देना चाता है और यही ऐसा पहले भी हो चुका है जहांपर कुछ मैमल्स को पहले खतम कर दिया इसके साथ ही विलिस देखता है कि उस फ्रोजन राइनो को इस हॉस्पिटल में लाया जा रहा है विलिस नोट करता है कि एक बहुत ही खुबसूरत नर्स इस राइनो को लेकर जा रही है डॉक्टर के पास जिसके बाद विलिस उसकी नर्स करता है और इसे डॉक के पास जल्दी से पहुंचा देता है यहाँ पर जब डॉक इसको ट्रीट कर रहा था तो अचानक से हॉस्पिटल की लाइट्स चली जाती है और लाइट्स के बगए तो राइनो को बचाना बहुत ही नामुम्किन था जिसके बाद विलिस यहाँ पर अपना दमाग यूज करती हुए एक इलेक्रिकल फिश को बाहर निकालता है जिसके यूज करने से राइनो बच जाता है हम देखते हैं कि हॉस्पिटल में एक टेक है जिसके पास एक पैट स्नेक भी है विलिस यहाँ पर इस ड्रैगन को भी कंट्रोल करने में कोशिश करता है जिसके बाद कॉफी का असर जैसे ही खतम होता है वो बिल्कुल नॉर्मल वापिस स्नेक बनने लगता है यहाँ पर विलिस गिरने लगा था और वो ही खुबसूरत सी नर्स विलिस को बचाती है और हम देखते हैं कि कैसे यह दोनों एक दूसरी को पसंद करने लगे हैं हेक्टर को थोड़ा होश आता है वो अभी भी दुवाई के असर में था यहाँ पर वो सब को बताने लगता है कि मैं यहाँ पर एजिंट हूँ पर यहाँ पर डॉक्टर को लगता है कि शायद पांगल हो गया है जिसकी वजह से इसको एक अलग वाड में शिफ्ट कर दिया जाता है वहाँ पर वो एक शीप की मदद से उस वाड से निकलता है और पहुंँ जाता है विलिस केपास अब विलिस केपास वह नर्स भी थी तो उसको ड़र था के कहीं ये इसको सच ना बता दे कि ये एक नर्स नहीं बलकर ये एक एजयन्त है जिसके बाद वहेक्टर को एक अलग रूम में लेकर जाता है और वो देखता है कि ये वोई रूम है जहां पर उस राइनो को लेकर आया था विलिस नोट करता है कि कैसे ये रूम बिलकुल खाली है और अब यहां पर कोई भी राइनो नहीं इतने में ही बाहर कोई आवाज आती है और ये दोनों छुपकर वेट करते हैं कि कौन है कोई radioactive material के बारे में अब यहाँ पर Willis बाहर निकलता है और उसे arrest करने लगता है जिसके बाद वो बताती है कि मैं एक actress हूँ और यहाँ पर मैं अपने play की practice कर रही थी यहाँ पर अब यह दोनों इसको sorry बोलते हैं जिसके बाद वो इनको blackmail करती है कि इसके बाद तुम भी मुझे साथ involve करो ताके मेरी अपनी play के लिए त्यारी अच्छी हो जाए ना चाहते हुए भी Willis को हाँ कहनी परती है जिसके बाद यह लोग इस room से निकलते हैं और कुछ और nurses की बातों से पता चलता है कि यहाँ पर एक secret floor भी है जिसके बाद वहां यह जाते हैं तो देखते हैं कि कैसे वहां पर बहुत सारी pictures लगी है और बहुत ही कुछ secret planning भी चल रही थी वहां पर doctor की बहुत सारी pictures थी और शायद वो इन सब चीजों में involved भी था pictures और documents से काफी clear था कि doctor किसी secret project में involved है यहां पर इनको कुछ cassette भी मिलती है जिसको actress कहती है कि play करके देखना चाहिए पट हेक्टर उसे बताता है कि इस जैसी cassette को play करने के लिए हमें एक VCR मशीन चाहिए जो कि अब आजकल कोई use नहीं करता इस तरह से ही यहां पर ढूनते हुए इनको वो सारा radioactive material भी मिल जाता है और काफे ऐसे costume भी ताके उन radioactive material को दिल किया जा सके इन सब चीज़ों को देखकर तो clear था कि doctor अब यहां पर इन चीज़ों में involved है इतनी ही देर में white rhino को लेकर कुछ लोग यहां पर आते हैं जिसके बाद विलिस इसको बचाने की कोशिश करता है तो वो रोबॉट जिसने इस white rhino को freeze किया था वो भी यहां पर पहुंच जाता है इसके बाद बहुत ही मुश्किलों से यह यहां से बचने की कोशिश करते हैं वहां पर actress को एकारी नज़र आती है जिसके उपर उस hospital का logo भी बना था विलिस को समझ नहीं आ रही थी कि यह सब हो क्या रहा है इतनी ही देर में वो रोबॉट विलिस पर हमला करने वाला था पर यहां पर हेक्टर अपनी गन यूज करते हुए उस रोबॉट के बाद उको जखनी कर देता है जिसके बाद वो रोबॉट यहां से भाग जाता है हेक्टर विलिस को बताता है कि मुझे लगता है कि यह रोबॉट डॉक्टर ही है और यहां पर यह रेडियो अक्टिव मेटीरियल यूज करके नौन स्टॉप पावर प्रोवाइड करना चाता है खुद के लिए अब यहां पर विलिस ने कुछ बाद ले लिये थे उस डॉक्टर के जिसके बाद वो हेक्टर से कहता है कि इन पर हम डिने टेस्ट करके प्रूफ कर सकते है कि यह सब कुछ करने वाला वो डॉक्टर ही है जिसके बाद यहां पर काफी चीज़े क्लियर हो जाएंगी अब यह दोनों यहां से निकलते हैं उस टेप को ले कर ताके उसको देख कर पता चल सके कि अंदर क्या है यह लोग जब टेप प्ले करते हैं तो देखते हैं कि कैसे उस डॉक्टर ने अपने एक साथी के साथ मिलकर मेहमत आइलेंड पर एक्सपेरिमेंट किये थे चहां पर ग्लोबल वार्मिंग बहुत जादा हो गई थी जिसकी वज़ा से एक एकर के महमत सारे मरने लगे थे अब इस ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के लिए इन्होंने ने ये रेडियो साइट यूज किया था जिसकी वज़े से global warming कम तो होने लगी थी पर मशीन में कुछ खराबी आने की वज़े से वो island और आसपास का सारा पानी freeze होने लग गया था ये सारी information लेकर Willis और Hector सोचते हैं कि अब agency जाना चाहिए Captain के पास दूसी तरफ हम देखने हैं कि कैसे वो actress DNA टेस्ट देख रही थी और उसे पता चलता है कि ये वो doctor नहीं बलके कोई महमत का DNA है अब office में जब जाकर ये सारा प्रूफ देते है Captain को तो वहाँ पर Willis नोट करता है कि Captain के हाथ में भी कुछ पटी बंदी है यहाँ पर उसका assistant गलती से एक secret door खोल देता है जिसके अंदर वो robot costume था यहाँ पर इन दोनों को समझ आ जाती है कि इस सबके पीछे Captain का भी हाथ है जिसके बाद Captain इन दोनों को लॉकर में बंद कर देता है वहाँ पर वो टाइगर भी था जिसको Willis ने स्टार्ट स्टार्ट में पकड़ा था यहाँ पर वो एक वीडियो गेम खेल रहा था जो कि उससे complete नहीं हो रही थी और हेक्टर उसकी मदद करता है उसको complete करने में जिसके बाद वो टाइगर मदद करता है इन दोनों की यहाँ से भागने में यहाँ से भागने के फॉरण बाद यह दोनों दुबारा hospital जाते हैं जहाँ पर इसे वो ही nurse मिलती है खुबसूरत सी उसने भी वो चोरो वाला कॉस्ट्यूम ही पहना हुआ था जिसके बाद विलस को लगता है कि शायद ये भी agency में involved है पर यहाँ पर वो कहती है कि मेरे पीछे आओ वो उन्हें एक secret area में लेकर जाती है जहाँ पर तो एक अलगी दुनिया बनी थी डिफरेंट डिफरेंट गलोब्स में वो सारे आइनमल्स थे जो कि extent होने वाले थे यहाँ पर डॉक्टर भी आता है और उनको बताता है कि कैसे मेहमत आईलिंड वाले एपिसोड के बाद उसको खुद पर बहुत जादा घुसा आया नर्स विलस को बताती है कि रेडियो साइट चुराने का मकसद सिर्फ इतना था कि unlimited power supply मिल सके ताकि यह लोग experiments कर सके अराम से साथ ही डॉक्टर बताता है कि इस रेडियो साइट से वो temperature अराम से control कर सकता है और ऐसे बहुत से animals जोके खतम होने वाले हैं उनको बचा सकता है विलस डॉक्टर को बताता है कि कैसे captain एक mammoth है और शायद वो बदला लेना चाहता है जिसकी वज़ा से उसने राइनोस को खतम करने की कोशिश की है और अब वो अपने agents जरूर भेजेगा यहां पर ताकि हम सब को पकड़ा जा सके पर हमें मिल कर उनका मुकाबला करना होगा दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बिल्कुल ऐसा ही है यहां पर captain कुछ agents को भेजता है इनके पीछे सारे के सारे agents यहां पर पहुँँ जाते हैं और इन से लड़ने लगते हैं यहां पर यह सब लोग भी मिल कर उनका मुकाबला करते हैं हम देखते हैं कि वो technician भी अपने snake को व कैप्टन उस robot suit में जिसके बाद वो एक एक करके सबको freeze करने लगता है यहां तक कि वो बड़ा सा dragon भी अब हार मान जाता है और freeze हो जाता है यहां पर वो doctor आकर पूछता है कि तुम ऐसा कर क्यों रहे हो कैप्टन बताता है कि मैं छोटा था जब तुम लोग उस मेहमत आईलेंड पे experiment कर रहे थे और मेरे डैट को पहले से ही कुछ feeling आ रही थी कि कुछ गल्द होने वाला है जिसकी वज़ा से उन्होंने मुझे एक boat पर बिठा कर दूर भेश दिया था थोड़ी ही दू जाने के बाद वो देखता है कि आईलेंड के उपर एक बहुती बड़ा सा blast हुआ है जिसके बाद हर चीज जम चुकी थी इवन कि उसकी अपनी family भी पूरी की पूरी जम चुकी थी और अब इस सब चीजों के लिए वो blame कर रहा था डॉक्टर को इसके थी अब वो अपने एंटीनाज यूज करते वे बहुत सारी बीस को बिलाती है जो के कैप्टन के आर्मर पर हमला कर देती है इस तरह से उसका आर्मर टूर जाता है यहाँ पर विलस गन यूज करते वे उस आर्मर को शूट करता है ताकि उस पे लगा हुआ रेडियो साइट खराब हो जाए और उसकी सारी पावर खतम हो जाए अब यहाँ पर कैप्टन की सारी पावर खतम हो चुकी थी कैप्टन भी हार नहीं मानता वो एक्टरस को गन पॉइंट पे पकर लेता है ताके बाकी सब लोगों को ब्लैक मेल कर सके बट इतनी देर में डॉक्टर एक और म अच्छा इंसान है पुरा बिल्कुल भी नहीं कैप्टन ये देखकर बहुत ही जादा खुश होता है और अपनी हारमान लेता है जिसके बाद वो दूसरी मैमित को हग करता है अब मुवी के लास सीन में हम देखते हैं कि कैसे रेडियो साइट यूज करके इन सब जल्मे हुए जानवरों को ये ठीक कर देते हैं साथ ही हम देखते हैं कि विलिस उस नर्स को प्रोपोस कर देता है और कैसे हेक्टर उस एक्टरिस के साथ खुश है और ऐसे ही मुवी एंड हो जाती है